हेलो फ्रेंज आज हम बनाने जा रहे हैं एक स्वीट रेसिपी जो कि बच्चे और बड़े दोनों को ही काफी पसंद आते हैं और वो हैं हमारे डोनट्स तो आज हम इनको बनाएंगी बिदाउद एग और इस्ट के और बिल्कुल बेकरी स्टाइल में बनाएंगी इनको काफी और काफी सारी फ्लेवर हमने इसमें अड़ किये हैं तो चलो रेसिपी स्टाट कर लेते हैं तो रेसिपी स्टाट करने से पहले निव विवर्स प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को बेल आइकन को प्रेस कीजिए आने वाली न्यू अपडेट्स के साथ जुड़े में तो यहां पर हमने ले लिया है एक बाउल और हम इसमें डालेंगे 250 ग्राम मैदा हाफ कप ले लिया है पौपर सुगर एक पैकेट ले लिया है इनो और यह पूरा पैकेट हम इसमें डाल देंगे और मिला लेंगे अच्छे से यहां पर हमने ले लिया है दो चम्मज विनेगर वाइड विनेगर लिया है तो इन दो चीजों से हमारे डोनट काफी फलपी बनेंगे किं सोनगी अंदर से और यहां पर लिया हमने एक कप दूद और हम दूद डालते हुए ठोड़ा तोड़ा इसका हम डो रैडि करिंगे हर सॉफ्ट डू तेयार करना है हमें डूद के लिए यह साथ सारा दूद नहीं डालना है दीरी दीरे डालते हुए कि सौर्फ्ट डो में हम इसको तेयार करेंगे अब हम कि हाँ पर ढाल देंगे थोड़ा सा पानी मैंने आदा कब इसमें दूद आ बना लिया है यहां पर मैं दो चमर डाल दूंगी बटर रूम टेंपरेचर में रखा हुआ बटर है और इसको डाल के अच्छे से गूंद लेगे आटे को और उपर से थोड़ा सा बटर से इस तरह से लगा कि इसको अब रैस्ट पर छोड़ेंगे कम से कम 20 मिनट के लिए इसक तो कपड़े से ढखते हुए और यह देखें 20 मिनट बाद हमारा सॉफ्ट एकदम डो रैडी हो चुका है अभी हम इसको इस तरह से मस लेंगे इसे क्या होगा और भी ज़्यादा फ्लपी हो जाएगा हमारा आटा डो तो यह करना बहुत जरूरी है आप भी इससे तरह से कीजिए दो तिन मिनट के लिए कम से कम ऐसे लगातार कीजिएगा सूखा मैदा लगाके अब हम इसको बेलेंगे इसको ज़्यादा पतला नहीं बेलना है हमें रोटी जैसा नहीं बनाना है इसको हम थोड़ा मोटा ही रखेंगे यह देखिए इस साइज में और यहाँ पर ले लिए हमने एक बड़ा साइज का गिलास और यह चोटा सा कटर है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप किसी चोटी सी बोतल का धकन ले लिजिए उससे भी बना सकते हो और इस गिलास से हम जो इना इसके शेप काटेंगे डोन सबी हम इसी तरह से बना बना लेंगे डोनट यहाँ पर हमने ऑइल गरम होने के लिए रख दिया है थोड़ा सा आठा डाल के चेक करेंगे जब आठा हमारा फूल के उपर आ जाएगा तो समझ लीजिए हमारा ऑइल अच्छे से गरम हो गया है और इस टाइम हम जो इना इसमें डोनट डालते हुए फ्राइ करेंगे और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल ही सिम कर देना है इसको बिल्कुल सिम गैस पर ही इसको फ्राइ करेंगे तो क्या होगा तेज गैस पर डोनट हमारे उपर से तो सिखे हुए नजर आएंगे बट अंदर से कच्छे रह जाएंगे और यह फ्लपी भी नहीं होंगे तो चौकलेट तो अगर आपके पास डाक चौकलेट है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए नहीं है तो उसका आपको अप्छन में बताती हूं यहां पर मैंने लिए है एक कप पानी कोको पॉडर ले लिया है Bye on बउन बीटव लिया है अ दा कप ले लिया है चाबत और और एक कप ले लिया है चिनी कि एक गत्राश पानी डाला एक कफ पानी डाल दीया पैन मे ौर उसमे चिनीड यालतें ग雁 शहां चिनी को melt होने तक इसको पकाएंगे एक चमस से बटर मिला देंगे इस टाइम हों मिट चॉकलेट है डाक चॉकलेट और बहुत ही टेस्ट में बाहर जैसी लगती है और डोनट्स के लिए काफी अच्छी है यह चाबल काटा इसमें मिला देंगे और इस टाइम यह सारी चीजे से ही आपके डाक चॉकलेट बहुत अची बनेगी मिलाएंगे यहां पर जल्दी जल्दी गैस का फ्लेम यहां पर बिल्कुल कम कर देना है थोड़ी दिर पकाने के बाद गैस को बंकर देंगे और यहांपर ले लिया है कोको पाओडर तो दो छम्माच भर एक हम कोको पाओडर आड यहांपर हमने बंकर दी है और बस आप गुदा मिलाना है वो हमें सारे ठीक करने है तो यह देखिए डोनट्स के लिए काफी अच्छे हमारी डाक चॉकलेट तेयार है यह है white chocolate यह भी हमने melt करके रखी हुई है तो यहां पर मैं थोड़ा सा white chocolate अलग बाउल में रखूँँगी और थोड़ा अलग इसमें रखूँँगी तो इसमें हम color आड़ करेंगे तो मैं यहां पर एक blue color आड़ करूँगी यह वाला फूड कलर है यह बहुत अच्छे इसमें काफी सारे कलर है आप जाहें तो इसमें सारे कलर एड़ करके आप ट्राइब कीजिए और यह हमारा भड़ी असा फूड के वह त्यार है ब्लू में बहुत ही सुन्दर सा और इस तरह से डोनट इस टिप करके यह हमारा एक फ आज़े के वायट चॉकलेट कर रखेंगे और वायट चॉकलेट की वीडियो में निकाल दूँगी आप वहां से वहांसे इसको देख सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो यह जैम है इसकी वीडियो बहुत ही टेस्टी बना है और यह डर्क चॉकलेट जो हमने बनाई है इसमें डिप करेंगे और यह देखिए हमारे कितने सारे फ्लेवर रैडी है और मेल्टीड वाइट चॉकलेट से हम इसमें डिजाइन को क्रेट करेंगे यहाँ पर डिजाइन अपने मन से आप कुछ भी बना सकते हो और यह देखिए कितने सुन्दर से हमारे डोनर्स एकदम बनके तयार है और इनको मन पसंद के उससे आप इसको डेकुरेट कीजिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा जैम डाल दिया था यह भी बड़ा सुन्दर लग यह डाल चॉकलेट से इस तरह से डिजाइन बना दिया वाइट के ऊपर सारे ही एकदम यूनिक अच्छे लग रहे ना खाने में भी बहुत ही टेस्टी बने हैं आप इसको ट्राइक कीजिए जरूर और प्लीज अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिए जदा से जदा इसको शेयर कीजिएगा और मेरे से जुड़े रहने के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को पर आइक उन जरूर प्रेस कीजिए जिससे कि मेरी आने वाली न्यू अपडेस आपको सबसे पहले मिल सकें तो यह देखिए हम एक ख enjoy कीजी वीडियो को कर दो